Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, IGNOU ने दिसंबर दो तेईस टर्म एग्जाम के लिए एक और Date Sheet रिलीज कर दिया है जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। पीडीएफ फाइल AH Helpline चैनल का Telegram चैनल पे अपलोड कर दिया गया है। वहां से भी आप लोग इस Date Sheet को डाउनलोड करके अपना एग्जाम का शेड्यूल को note Down कर सकते हैं। नाउ क्या ये Final Date Sheet है या इसके बाद से और भी Date Sheet रिलीज की जाएगी, इसके बारे में बात करेंगे। और इस Date Sheet में क्या-क्या चेंजेस किए गए उसके बारे में भी बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, नाउ IGNOU ने ऑलरेडी दिसंबर दो तेईस टर्म एग्जाम के लिए दो Date Sheet रिलीज कर दिया था। रिवाइज Date Sheet लास्ट 5 सितंबर को रिलीज किया गया था, जिसमें कुछ चेंजेस किए गए थे, कुछ सब्जेक्ट को इधर उधर किया गया था। एंड आज जो Date Sheet रिलीज किया गया ये 19 सितंबर के डेट पे दोबारा फिर से एक और रिवाइज Date Sheet रिलीज किया गया है। लेकिन यहाँ पे भले आप लोग को टेंटेटिव Date Sheet नजर आ रहा होगा, लेकिन इस डॉक्यूमेंट का नाम पे अगर आप लोग ध्यान दोगे तो वहां पे लिखा हुआ है first new final Date Sheet. तो इस Date Sheet को आप लोग almost final Date Sheet consider कर सकते हैं। यहाँ पे first final new Date Sheet इसलिए बोला गया क्योंकि IGNOU ने लास्ट दो सेशन से Final Date Sheet रिलीज करने के बाद से भी उसमें चेंजेस किया हुआ है। हालांकि ये पहली बार किसी यूनिवर्सिटी में आप लोग देखोगे कि Final Date Sheet रिलीज हो जाने के बाद से भी फिर और Final Date Sheet रिलीज होता है, यानी कि फाइनल भी फर्स्ट फाइनल होता है, सेकंड फाइनल होता है, थर्ड फाइनल होता है। हालांकि नॉर्मली फाइनल सब एक ही चीज के लिए यूज किया जाता है, तो नॉर्मली यही होना चाहिए कि एक ही Date Sheet रिलीज किया जाए जो फाइनल होगा, उसके बाद से कोई भी चेंजेस नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन इस पे भी IGNOU ने बोला है first final new Date Sheet, क्योंकि इसमें भी चेंजेस की संभावना होती है। लेकिन अब ये जो वर्ड यूज हो गया ना first final new Date Sheet, तो उसके बाद से आप लोग एकदम ना के बराबर देखोगे चेंजेस। वैसे भी जो 5 सितंबर को IGNOU ने Date Sheet रिलीज किया था और जो आज 19 सितंबर को IGNOU ने Date Sheet रिलीज किया है, तो पूरे Date Sheet में अगर सब्जेक्ट का डेट में चेंजेस का देखोगे तो सिर्फ एक पीएचडी साइकोलॉजी का पेपर है उसमें चेंजेस किया गया है आरपीसी 101, ठीक है। उसके अलावा और कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिला है। आरपीसी 101 ये पेपर प्रीवियस जो Date Sheet रिलीज किया था उसमें इंक्लूड नहीं किया गया था, इसमें 26 दिसंबर को ये शो करा है आरपीसी 101। इसके अलावा मैंने पूरा Date Sheet को खंगाला, मुझे और एग्जाम के डेट में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिले। अगर आपको देखने को मिला होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आई मीन सौ से ज़्यादा सब्जेक्ट कोड दिए हुए हैं तो मुश्किल होता है, समटाइम कोई मिस भी हो सकता है। तो आप लोग एक मरतबा डाउनलोड कर सकते हो इस Date Sheet को और देख सकते हो कि आपके एग्जाम के शेड्यूल में कुछ भी चेंजेस किए गए हैं या नहीं किए गए हैं। कुछ कुछ चेंजेस किया गया इस Date Sheet में, वो क्या कि प्रीवियस जो टेंटेटिव Date Sheet रिलीज किया गया था उसमें आप लोग को डिस्क्रिपेंसी बताने के लिए एक वक्त दिया गया था 15 सितंबर तक, ठीक है, कि अगर कोई भी इसमें इस Date Sheet में पेपर क्लास हो रहे हैं या कोई भी एरर है तो आप लोग इस ईमेल आईडी पे मेल कर दें, जो कि इस Date Sheet में अब हटा दिया गया। यहाँ पे आप लोग कोई भी इस तरीका का इंफॉर्मेशन नहीं देखोगे कि हाँ डिस्क्रिपेंसी आपको रिपोर्ट करने के लिए, वो उस चीज़ को यहाँ पे रिमूव कर दिया गया, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियरली इंडिकेट करता है कि ये Final Date Sheet है, क्योंकि इसमें बाकी सभी इंफॉर्मेशन को कलेक्टिवली जिस तरीके से Final Date Sheet में लिखा जाता है उस तरीके से लिख दिया गया। बस अब Final Date Sheet जब आ जाएगा वो Exam से पहले पंद्रह दिन पहले जस्ट एक औपचारिक तौर पे आई मीन ऑफिशियली एक रिलीज कर दिया जाता है, जो कि बोला जाता है Final Date Sheet, जहां पे ये टेंटेटिव वर्ड को हटा दिया जाएगा और वहां पे सिर्फ लिखा जाएगा Date Sheet For Dec 2023 term Exam। लेकिन Exam के डेट में ऑलमोस्ट कोई भी चेंजेस देखने को आप लोग को नहीं मिलेंगे। जो Exam का स्टार्टिंग डेट है और जो एंड डेट है वो सेम ही है। Exam फॉर्म में हालांकि उन्होंने लिखा हुआ है कि एक दिसंबर से छः जनवरी के बीच में Exam कंडक्ट करवाए जाएंगे, लेकिन Date Sheet जो रिलीज किया गया है इसमें पाँच जनवरी को ही Exam खत्म हो रहा है, ठीक है ना। तो आप लोग भी अपना अपना Exam का डेट चेक कर लेना। चेक करना बिल्कुल भी आसान है। आप बस इस Date Sheet को डाउनलोड करोगे, कंप्यूटर में चेक करो तो कंट्रोल एफ पुट करोगे, जो भी आपका सब्जेक्ट कोड है, मान लो आपका मास्टर ऑफ इंग्लिश है, एम ई जी टाइप करोगे, उसके बाद से जो भी आपका सब्जेक्ट कोड है वो टाइप करोगे, आई मीन उसका फर्स्ट थ्री या फोर लेटर टाइप करोगे तो आपको पता चल जाएगा, हाईलाइट होता हुआ दिख जाएगा कि आपका Exam कौन से डेट पे है। तो इस तरीके से आप लोग अपना Exam का डेट पता कर सकते हो। वैसे जो भी स्टूडेंट को Date Sheet के बारे में नहीं पता और पहली बार वो Date Sheet के रिलेटेड वीडियो देख रहे हैं तो उनको मैं बता दूं कि IGNOU में Exam से पहले Date Sheet रिलीज कर दिया जाता है और आपको आपके Exam के डेट के बारे में बता दिया जाता है। दिसंबर दो हज़ार तेईस टर्म Exam के लिए Exam form fill up already start हो गया है। तीस सितंबर तक विदाउट एनी लेट फाइन के आप लोग Exam Form Fil Up कर सकते हो। एंड जो Exam Form Fil Up हो रहा है वो Exam होगा एक दिसंबर से पाँच जनवरी के बीच में। एंड कौन सा पेपर कौन से डेट पे कंडक्ट करवाया जाएगा वही चीज़ Date Sheet में मेंशन किया हुआ रहता है, जिसको आप लोग सब्जेक्ट कोड के हिसाब से देख सकते हो कि कौन से डेट पे आपका Exam है एंड कौन से सेशन पे Exam है, यानी कि मॉर्निंग सेशन में या आफ्टरनून सेशन में। मॉर्निंग सेशन में होगा तो दस पे एक और इवनिंग सेशन में होगा तो दो बजे से पाँच बजे तक। हालांकि जो एग्जैक्ट टाइमिंग रहेगा वो आप लोग के क्वेश्चंस पेपर में मेंशन किया हुआ रहेगा। सो यही सब था इस वीडियो में IGNOU की तरफ से आज ये जो first final new Date Sheet release किया गया है उन्नीस सितंबर की डेट पे, उसके बारे में मैं आप लोग को इन्फॉर्मेशन दे रहा था। हालांकि जब Final Date Sheet रिलीज की जाएगी Exam से पंद्रह दिन पहले, तभी मैं आप लोग को बताऊंगा। बस आप लोग चैनल के साथ बने रहिएगा। सो ये सब था इस वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.